हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आज के इस video में। जैसे कि आपने थंबनेल से देख ही लिया होगा, इस video को बनाने का मकसद ये था कि SEBI के जो नए रूल्स आए हैं उससे काफ़ी सारे लोगों को और ट्रेडर्स को कन्फ्यूजन है और उस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए एक सिंपल और छोटा सा video मैं बना रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी ट्रेडिंग लॉसेस की वजह सिर्फ मार्केट नहीं बल्कि उसके रूल्स भी हो सकते हैं? मार्केट के रूल्स भी आपके ट्रेडिंग लॉसेस के लिए ज़िम्मेदार हो सकते हैं। आज SEBI के नए बदलावों को समझिए जो आपके ट्रेडिंग अप्रोच को पूरा बदल सकते हैं। अगर इंट्राडे ट्रेडिंग की बात करें तो इंडियन stock market में रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, खासकर डेरिवेटिव ट्रेडिंग में, जहां ज़्यादातर ट्रेडर्स को नुकसान होता है। इसीलिए SEBI ने derivatives trading के फ्रेमवर्क में कुछ बड़े बदलाव propose किए हैं ताकि रिस्क को कम किया जा सके और ट्रेडर्स को हैवी लॉसेस से बचाया जा सके। तो चलिए समझते हैं SEBI के ये बदलाव और देखते हैं कि छोटे ट्रेडर्स पर इसका क्या असर हो सकता है। इन बदलावों को ठीक से समझने के लिए हमें ये समझना पड़ेगा कि SEBI के असल में कंसर्न क्या थे डेरिवेटिव ट्रेडिंग को लेके। तो डेरिवेटिव ट्रेडिंग का जो बढ़ता हुआ वॉल्यूम है इंडियन stock market में, वो SEBI के लिए चिंता का विषय बन गया था, क्योंकि SEBI का मानना है कि ये जो छोटे रिटेल ट्रेडर्स हैं इनके लिए ख़ास तौर से ये डेरिवेटिव मार्केट बहुत रिस्की है। अगर फाइनेंशियल ईयर 2024 की डेटा की हम बात करें तो उसके मुताबिक लगभग बयानवे पॉइंट पाँच लाख रिटेल ट्रेडर और प्रोप्राइटर फर्म्स ने डेरिवेटिव ट्रेडिंग में लगभग इक्यावन हज़ार सात सौ करोड़ का नुकसान उठाया है, जहां 100 में से पिचासी ट्रेडर्स को लॉस हुआ है। तो अब हम SEBI के ये सात प्रपोज चेंजेस हैं इनको समझ लेते हैं। तो मार्केट में स्टेबिलिटी लाने के लिए और लॉसेस को कम करने के लिए SEBI ने कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस propose किए हैं, जिनमें से सबसे पहला है स्ट्राइक प्राइस का रैशनलाइजेशन। तो SEBI का ये कहना है कि जो स्ट्राइक प्राइस का स्ट्रक्चर है उसमें सुधार किए जाने की ज़रूरत है और अब स्ट्राइक प्राइस के बीच का डिफरेंस जो है वो करंट इंडेक्स प्राइस के आसपास ही होगा, यानी कि चार से आठ परसेंट तक का ही होगा। साथ ही एक कॉन्ट्रैक्ट में ज़्यादा से ज़्यादा पचास स्ट्राइक्स की लिमिट सेट की गई है। दूसरा change है कि ऑप्शन प्रीमियम्स का एडवांस कलेक्शन किया जाएगा। सो option trading में हाई रिस्क को देखते हुए SEBI ने ऑप्शन प्रीमियम का एडवांस कलेक्शन मैंडेटरी कर दिया है। ये कदम इन्वेस्टर प्रोटेक्शन को बढ़ाने और मार्केट वॉलेटिलिटी को कम करने में मदद करेगा, ऐसा SEBI का मानना है। तीसरा, एक्सपायरी डे पर कैलेंडर स्प्रेड का रिमूवल। तो कैलेंडर स्प्रेड एक स्ट्रेटजी है जिसमें अलग-अलग एक्सपायरीज वाले ऑप्शंस को बाय या सेल किया जाता है। एक्सपायरी डेट पर हाई ट्रेडिंग एक्टिविटी और उसके रिस्क को देखते हुए SEBI ने कैलेंडर स्प्रेड्स के लिए मार्जिन बेनिफिट्स को पूरा हटाने का प्रपोजल दिया है। चौथा प्रपोजल है SEBI द्वारा न्यू सर्विलेंस सिस्टम। तो तेज़ी से बदलते मार्केट को देखते हुए SEBI ने इंडेक्स डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स पर नज़र रखने का फैसला किया है।
अब क्लीनिंग कॉरपोरेशन और स्टॉक एक्सचेंजेस को इन कॉन्ट्रैक्ट्स पर ध्यान रखना होगा, लेकिन टेक्निकल चेंजेस की ज़रूरत के कारण इसको धीरे धीरे इम्प्लीमेंट किया जाएगा, यानी इसको फेज़ वाइज इम्प्लीमेंट किया जाएगा। पांचवी जो propose change है वो है मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट साइज़ में वृद्धि। SEBI ने इंडेक्स डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट साइज़ को दो फेजेज़ में रिवाइज करने का प्रपोजल दिया है। फ़ेज़ वन में कॉन्ट्रैक्ट शुरू होने पर मिनिमम वैल्यू 15 लाख से 20 लाख के बीच में होनी चाहिए और फ़ेज़ टू में छः महीने बाद मिनिमम वैल्यू 20 लाख से 30 लाख के बीच में होनी चाहिए। जो छठवीं propose change है वो है वीकली कॉन्ट्रैक्ट्स में बदलाव। सो फ़िलहाल वीकली कॉन्ट्रैक्ट्स हफ्ते के पाँच दिन एक्सपायर होते हैं, यानी पाँचों दिन कोई ना कोई एक्सपायरी आपकी रहती है, जो खासकर फाइनल आवर में मार्केट फ्लक्चुएशन का कारण बन जाते हैं। तो SEBI का प्रपोजल ये है कि हर एक्सचेंज पर वीकली ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट सिर्फ एक सिंगल बेंचमार्क इंडेक्स पर ऑफर किया जाए। और सातवां और आखिरी जो propose change है वो है एक्सपायरी के पास मार्जिन में वृद्धि, यानी कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायरी के नज़दीक हायर रिस्क से बचने के लिए SEBI ने एक्सट्रीम लॉस मार्जिन यानी ईएलएम को तीन से पाँच परसेंट तक बढ़ाने का सुझाव दिया है। तो SEBI के इन नए प्रपोजल्स का stock market और इन्वेस्टर्स पर क्या असर होगा ये तो समय ही बताएगा, मगर शुरुआती तौर पर यह माना जा रहा है कि ये बदलाव नए और छोटे ट्रेडर्स के लिए डेरिवेटिव ट्रेडिंग को और मुश्किल बना देंगे, क्योंकि जो ज़रूरी फंड्स हैं वो काफ़ी बन जाएंगे। मगर दूसरी तरफ ये बदलाव मार्केट में स्टेबिलिटी लाने और रिस्क को कम करने की उम्मीद भी रखते हैं। और इस तरह के इंटरेस्टिंग रेगुलर अपडेट्स प्रोवाइड करने के लिए मैं सैमको सिक्योरिटीज़ का भी धन्यवाद करता हूँ। तो दोस्तों ये था आज का video. I hope आपको ये video पसंद आया होगा। अगर आपको ये video पसंद आया तो please like, share and subscribe. जल्दी मिलते हैं एक और video के साथ। Thank you.